दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है एक बार फिर से Fish Farming के युटुब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कौन सी मछली कितने दिन में तैयार हो जाती है, यानी कौन सी मछली कितने दिन में 1 केजी की हो जाएगी, मार्केटेबल साइज़ की हो जाएगी। तो मछली के ग्रोथ के लिए जैसे कि मैं हमेशा बताता हूं कि आपको 2-3 पॉइंट्स हमेशा याद रखने हैं। प्रॉपर फीडिंग, प्रॉपर फीडिंग होना चाहिए, अच्छा मैनेजमेंट, सभी चीज़ों का अच्छा मैनेजमेंट होना चाहिए और सबसे बड़ा चीज़ सीड, सीड अच्छा होना चाहिए, क्योंकि शुरुआत अगर अच्छा होगा तो एंड भी अच्छा ही होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज मैं आप लोगों को आईएमसी में जो तीनों आती है, रोहू, कतला, मृगल, और कार्प में grass carp, common carp, silver carp और एक बिग हेड मछली को मैं आप लोगों को बताऊंगा कि यह कितने दिन में तैयार हो जाएगी या 1 ईयर में इसका साइज़ कितना हो जाता है। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, क्योंकि जो नए मत्स्य पालक होते हैं उनके लिए यह वीडियो बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर बात किया जाए आईएमसी का, तो मैं यहाँ पर दो बातें बताऊंगा कि आपको एक फिंगरलिंग लेकर चलना है और एक स्टंटेड सीड। अगर आप फिंगरलिंग डालते हैं तो कितना 1 ईयर में वेट होगा, अगर आप स्टंटेड सीड लेते हैं तो कितना 1 ईयर में वेट होगा। तो रोहू मछली का अगर आप फिंगरलिंग लेते हैं तो वह 14 महीने में तैयार हो जाएगी। अगर आप स्टंटेड सीड लेते हैं रोहू मछली का तो 10 महीने में तैयार हो जाएगी। अगर कतला मछली का आप फिंगरलिंग लेते हैं तो 10 महीने में तैयार हो जाएगी। अगर स्टंटेड लेते हैं तो 8 महीने में तैयार हो जाएगी या ग्रोथ और भी बढ़ सकता है। मृगल मछली का बात किया जाए तो फिंगरलिंग मृगल मछली का 14 से 15 महीने लगा देती है अच्छा ग्रोथ लेने में। अगर स्टंटेड लिया जाए तो 10 महीने से लेकर 1 साल तक मृगल मछली 1 केजी की हो जाएगी। ग्रास कार्प क्या बात किया जाए तो फिंगरलिंग अगर आप लेते हैं तो एक साल में 1.5 केजी से लेकर 2 केजी तक आराम से हो जाती है। और स्टंटेड सीड अगर लेते हैं तो 2 केजी से लेकर 2.5 केजी तक हो जाती है और उससे भी ज़्यादा हो सकती है। कॉमन कार्प का बात किया जाए तो 1 केजी 1 ईयर में आराम से हो जाती है। स्टंटेड सीड लेते हैं तो वो भी 8 से 10 महीनों में तैयार हो जाती है। अगर सिल्वर कार्प का बात किया जाए तो 7 से 8 महीने में या उससे भी पहले 1 केजी की हो जाती है। सिल्वर कार्प 6 महीने में भी बहुत जगह हो जाता है या 7 महीने में आराम से हो जाएगी। 7 महीने लेकर चलिए फिंगरलिंग। अगर आप स्टंटेड यूज़ करते हैं तो 5 से 6 महीने में सिल्वर कार्प 1 केजी की हो जाएगी। और बिग हेड का बात किया जाए तो इसका ग्रोथ बहुत ही फास्ट होता है, तो यह लगभग फिंगरलिंग लेकर चलते हैं तो 6 महीनों में 1 केजी की हो जाती है। अगर आप स्टंटेड यूज़ करते हैं तो यह लगभग 4 से 5 महीने में आपको 1 केजी की हो जाएगी, लेकिन आप इसका स्टंटेड सीड यूज़ ना करें, आप इसके लिए फिंगरलिंग ही अच्छा है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए।